दोस्तों, क्या आपको ये चीज़ मालूम है? एक सर्वे कहता है कि 66% सिविल केसेस आज 170 डिस्ट्रिक्ट्स में हमारे भारत देश में जो लड़ी जा रही है ना, उसमें से 52%, जी हाँ दोस्तों, 52% केसेस लड़ी जा रही है अमंग्स द family, और ये सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी और रियल एस्टेट के एसेट्स को लेकर है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धीरज, मैं आपका स्वागत करता हूं hegdeinvestmentacademy के आज के इस व्लॉग में, जहां पर मैं बात करने वाला हूं कि जब एक Movable & Immovable property को ट्रांसफर करने की बात आती है, जहां पर विल है या विल नहीं है, तो उस केस में एक लीगल हेयर क्या प्रोसीजर फॉलो कर सकता है in order to ensure that the assets are transferred rightfully to the immediate legal heir. So चलिए स्टार्ट करते हैं विद मूवेबल एसेट फर्स्ट। देखिए दोस्तों, जब भी मूवेबल एसेट को ट्रांसफर करने की बात आती है ना, तो यहाँ पर विल, एक रजिस्टर्ड will बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक रजिस्टर्ड will के द्वारा हम बहुत सीमलेसली एसेट ट्रांसफर कर सकते हैं लीगल हेयर को। बट जहाँ पर प्रोबेट की ज़रूरत है और जहाँ पर family डिस्प्यूट्स हैं, तो फिर वो विल भी चैलेंज हो सकता है। और ऐसे केसेस में दोस्तों, जहाँ पर विल ही नहीं है, तो फिर जैसे कि मैंने आपको मेरे पिछले वीडियो में कहा था, फिर आपको या तो सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, लीगल हेयर सर्टिफिकेट या लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। तो दोस्तों, जब भी Movable property की बात आती है, इसमें shares, stocks, securities, bank deposits, mutual funds, death claim from the insurance policies, जो क्लेम प्रोसीड्स आती है, और इसी के साथ ही साथ गोल्ड एंड ज्वेलरी, व्हीकल, ये सारे हम मूवेबल एसेट्स में कंसिडर करते हैं। दोस्तों, जब भी Movable property को ट्रांसफर करने की बात आती है तो नॉर्मली क्या होता है, देखिए अगर हम देखें 90 टू 95% केसेस में जहां पर बैंक अकाउंट्स की अगर हम बात करें, जहां पर जॉइंट अकाउंट होल्डर है, राइट, तो वहां पर एक बस डेथ सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करने से और लीगल हेयर की जो आईडी प्रूफ है वो सबमिट करने से सारे के सारे जो भी फंड्स है उस बैंक अकाउंट में, वो बैंक अकाउंट फिर उनके नाम पर ट्रांसफ़र किया जा सकता है। दोस्तों देखिए, जहां पर बैंक अकाउंट जॉइंटली ओन्ड है, अब मैं जब भी जॉइंट कह रहा हूं तो मैं मोड ऑफ होल्डिंग भी यहां पर जॉइंट कह रहा हूं, एनीवन और सर्वाइवर नहीं। उस केस में सर्वाइविंग स्पाउस को अकाउंट को पहले क्लोज करना पड़ेगा, ठीक है। उस अकाउंट को क्लोज करने के बाद वो एक नया अकाउंट ओपन कर सकते हैं और उस अकाउंट में वो सारे फंड्स को, जितने भी बेनिफिट्स आएंगे डेथ क्लेम के जो बेनिफिट्स है, वो पुल इन करके वहाँ पे ले सकते हैं। ये करने के टाइम पर एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि आप उस नए अकाउंट में अपने एडल्ट चाइल्ड को एज अ जॉइंट होल्डर करके रजिस्टर कीजिए, जिससे फिर मतलब आगे चलकर उसमें भी कोई चैलेंजेस नहीं आएंगे उस अकाउंट को लेकर। ये तो बट बात हुई जहाँ पर डिस्प्यूट नहीं है, बट अगर डिस्प्यूट है, बहुत सारे you know legal heir है जो क्लेम करने वाले हैं, तो आपको पहले सा, सारे लीगल हेयर के you know consent को लेना पड़ेगा।
बट ये चीज़ अवॉइड किया जा सकता है अगर आपके पास एक विल है तो। बट अगर विल भी नहीं है then again you will have to fall back on succession certificate, legal heir certificate और letter of administration, which is a lengthy process and expensive affair too. और जहाँ बात गाड़ी को, ओके, व्हीकल को ट्रांसफ़र करने की होती है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सिर्फ ओनरशिप ही नहीं, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ही नहीं, आपको इंश्योरेंस भी लीगल हेयर के नाम पर ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। दोस्तों ये तो बात हुई Movable property की। Immovable property की जब भी बात करते हैं, रियल एस्टेट की जब भी बात करते हैं, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ गवर्न की जाती है थ्रू अ विल. अगर आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी आपको आपके एब्सेंस में किसी को ट्रांसफ़र करना है और अगर आप उस चीज़ को विल में मेंशन करते हैं तो फिर एग्जीक्यूटर जो आप अपॉइंट करते हैं ना, आपके एब्सेंस में उस सारे ट्रांसफ़र की देखरेख करते हैं। बट यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि एक रजिस्टर्ड विल भी चैलेंजेबल है। और अगर मैं दोस्तों मुंबई, कोलकाता, चेन्नई की बात करूँ ना, यहाँ पे तो probate of the will is again very much needed. तो मतलब without probate again a registered will is not valid. तो जब भी विल नहीं है तो Immovable property ट्रांसफ़र करने का एक ही रास्ता है, जी हाँ, वो है सक्सेशन सर्टिफिकेट या लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो आपको कोर्ट से मिलेगा। तो आपको उसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, आपको एक एफिडेविट बनानी पड़ेगी और आपको सारे लीगल हेयर का एनओसी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। और उसके बाद आप प्रॉपर्टी अपने नाम पर करा के ले सकते हैं and then you can apply for mutation. देखिए दोस्तों यहाँ पर, अ, ये करना बहुत ज़रूरी है बिकॉज जब एक टाइटल ट्रांसफ़र होता है तो उस चीज़ को लैंड रेवेन्यू के रिकॉर्ड्स में रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है, सो दैट आगे चलकर जितने भी यू नो जो भी एक, अ, प्रॉपर्टी टैक्सेस होता है, यूटिलिटी पेमेंट्स होता है, वो सब फिर आपके नाम पर आएगा। तो आज के वीडियो में हमने देखा कि मूवेबल और Immovable property को आप कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्या प्रोसीजर है उसके लिए। यहाँ पर दोस्तों आपने एक चीज़ डेफिनेटली ऑब्जर्व की होगी कि विल की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा होती है। देखिए जब एक विल होता है, मैंने मेरे पिछले वीडियो में भी कहा था इस पार्ट के, इस सीरीज़ के, कि जब आप विल बनाते हैं ना तो वहाँ पर डिस्प्यूट्स होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो फिर it is, it makes sense okay कि आप एक विल बनाइए और अपना जो भी एसेट Movable Immovable आप किस तरीके से ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, कितना शेयर करना चाहते हैं, किसको शेयर करना चाहते हैं, ये आप एक प्लेन पीस ऑफ पेपर में भी लिखकर उसको रजिस्टर करके ले सकते हैं। तो आज के हमने वीडियो में देखा मूवेबल और Immovable property को आप कैसे ट्रांसफ़र करके ले सकते हैं अगर आपके पास विल है, और अगर आपके पास विल नहीं है तो उन दोनों केस में आपको क्या प्रोसीजर फॉलो करनी पड़ेगी, ये हमने आज के वीडियो में देखा। इसके पिछले वाले वीडियो में हमने डॉक्यूमेंटेशन पे बात की थी और इसके आगे जो एक और वीडियो आएगा जो फाइनल वीडियो रहेगा इस सीरीज़ का, इसमें मैं दोस्तों फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में जैसे कि म्यूचुअल फंड, स्टॉक्स, पीपीएफ, एफडीज़, ये सब में आप कैसे, क्या प्रोसीजर, क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने रहते हैं in order to claim the money, और इसके साथ ही साथ इंश्योरेंस में भी, लाइफ, हेल्थ, व्हीकल इंश्योरेंस में क्या प्रोसीजर, क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने रहते हैं, इसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। So stay tuned for the last video of this series. तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपने अपना कीमती समय दिया इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको मेरा ये चैनल इन्फॉर्मेटिव लगता है तो please do not shy to subscribe और दूसरों को भी शेयर करके मेरे इस चैनल के बारे में बताइए, सो दैट फाइनेंशियल लिटरेसी जो मेरा ड्रीम है दोस्तों, ये आपके सपोर्ट के बगैर नहीं पूरा होगा। मुझे करीब करीब कुछ एक करोड़ लोगों को फाइनेंशियल, फाइनेंशियली लिटरेट करना है और ये आपके सहयोग के बगैर पॉसिबल नहीं होगा। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को शेयर करके अपने सर्कल में लोगों को बताइए कि ऐसे, ऐसा एक चैनल है जो आपके काम का है, जो आपको फाइनेंशियल लिटरेसी देने के लिए बना है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों। This is Dhiraj signing out from Hegde Investment Academy. जय हिंद।